दोस्तों, एक paytm ने SBI के साथ टाई अप करके paytm SBI credit card launch कर दिया है। paytm SBI card दो तरह का आपको मिलेगा, एक तो ब्लू कलर में और एक ब्लैक कलर में। दोस्तों, paytm का SBI card जो है, paytm SBI card, इसकी डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैंने लोड कर दी थी, उसमें आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी। लेकिन कार्ड को कैसे अप्लाई करना है उसके लिए वीडियो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आपको प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है। So let's start the today video. You are welcome in your own YouTube channel the technical info points. सबसे पहले हम खोल लेते हैं paytm की एप्लीकेशन को। आप वेबसाइट पे जाके भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर एप्लीकेशन से भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। जब भी आपको पहले क्या सर्च करना होगा, ऊपर सर्च जो बटन आपको दिख रहा है सर्च बार, वहाँ पे आपको लिखना है credit card और ऑप्शन आ जाएगी आपको paytm credit card. इसमें दोस्तों आपको आ, सारी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। यहाँ पे इसको स्क्रॉल अप करते जाना है, ऊपर स्क्रॉल अप करते जाओ। करने के बाद सबसे नीचे आपको अप्लाई नाउ का बटन दिखेगा। अगर दोस्तों फ़िलहाल अगर आपको ये अप्लाई नाउ का बटन नहीं दिख रहा तो आप इसको ऐसे ही इसको बैक करके छोड़ दीजिए। इसके बाद आप दो तीन बार इसको दोबारा सर्च करके चेक कीजिए। आपको कुछ दिनों बाद आपको ईमेल आएगी, उसमें लिखा होगा you are eligible, इस तरह की कुछ ईमेल होगी जिसमें हमें, जैसे कि हमें आई थी कि आप एलिजिबल हो कार्ड लेने के लिए, आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई नाउ का बटन डायरेक्ट आपको ईमेल में दिख जाएगा। paytm SBI का जो credit card है ये अभी कुछ ही सिटी में लॉन्च किया गया है। India में हर जगह हर पिन कोड के ऊपर ये अवेलेबल नहीं है। फॉर एग्जांपल मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, ऐसे ऐसे जो बड़े शहर हैं, बड़े जो कैपिटल्स हैं, स्टेट कैपिटल्स हैं, वहाँ पे तो ये फाइनली अवेलेबल है, लेकिन अगर इसकी अगर गांव तक अभी पहुंच नहीं है तो अभी हो सकता है आपके पिन कोड के ऊपर ये अप्लाई नाउ का बटन शो ना करे। अगर आप इसको दो तीन बार सर्च करेंगे तो आपको ये अप्लाई नाउ के बटन की ईमेल ज़रूर मिल जाएगी। हम करते हैं अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक, और अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें कुछ का फॉर्म ओपन होता है। इस फॉर्म में सबसे पहले जैसे हमने paytm credit card के ऊपर, paytm application के ऊपर अपना नाम और पैन नंबर पहले से भर के ई के वाई सी करवा रखा है, तो हमारा पैन नंबर पहले से शो कर रहा होगा। अगर नहीं तो आप यहाँ पे पैन नंबर भरेंगे, अपना नाम भरेंगे, उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ है, नेशनलिटी भरेंगे India, पर्सनल ईमेल आईडी भरेंगे, जो ईमेल आईडी आप यूज़ करते हैं paytm के ऊपर, और मेल फीमेल जो भी हैं जेंडर भरेंगे। उसके बाद आपको अपना करंट एड्रेस भरना है। दोस्तों जैसे कि हमारे फॉर्म के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा कि not serviceable, जो एड्रेस हमारा अवेलेबल है paytm के ऊपर, उस एड्रेस के ऊपर paytm के credit card की सर्विस अवेलेबल नहीं है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, आपका कोई और एड्रेस है जहां आप कहीं एक दो तीन जगह पे रहते हैं, आपका परमानेंट रेजिडेंस है या फिर टेम्परेरी रेजिडेंस किसी बड़ी सिटी में है, तो आप वहां का एड्रेस दे के इसको चेक कर सकते हैं। ऊपर जो ऑप्शन दे रखी है ऐड न्यू एड्रेस के ऊपर।
नेक्स्ट या आपको नीचे ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करनी होगी, आप क्या कामकाज करते हैं, और इसके बाद I agree term and condition box के ऊपर टिक करके सबमिट कर देना है। दोस्तों बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा, रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी। उसके बाद कुछ दिनों बाद paytm SBI की तरफ से आपको एक सर्विस कॉल आएगी, उसमें आपको वेरिफिकेशन की जाएगी कि आपने जो रिक्वेस्ट कर रखी है एटीएम कार्ड की, और फिर आपके साथ एक अपॉइंटमेंट ले जाएगी आपकी कि आपको घर पे कब मिलोगे। एसबीआई का जब कोई कर्मचारी आपके घर पे आएगा, आपका परमानेंट एड्रेस आईडी प्रूफ जैसे कि for example Aadhaar card, voter card and एक आईडी प्रूफ पैन कार्ड हो गया, और आपकी एक दो फ़ोटो लेगा और फॉर्म फिल करवा के कुछ साइन भी करवाएगा। उसके दो तीन दिन के अंदर आपको एक और वेरिफिकेशन कॉल आएगी और फिर इसके बाद आपका पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर credit card बन के आपके घर पे पहुंच जाएगा। दोस्तों इस credit card की लिमिट डिपेंड करती है आपकी क्रेडिट हिस्ट्री के ऊपर, सिबिल स्कोर के ऊपर एंड आप कौन सा ऑक्यूपेशन सर्विस करते हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, एंड एसबीआई के ऊपर ये डिपेंड करती है कि कितनी आपको फ़िलहाल पहले आपको लिमिट देनी है। फर्स्ट स्टेप में paytm है जो अपने बहुत ही पुराने और अच्छे कस्टमर के लिए इसको अवेलेबल कर रखा है सर्विस को। जो कस्टमर बहुत ही ज़्यादा समय से इसको यूज़ कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा नॉर्मल से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, paytm को बिल पेमेंट करते हैं, ट्रांजैक्शन करते हैं, paytm के ऊपर अकाउंट ओपन कर रखा है और उसमें लेन देन करते हैं, एफडी बनाते हैं, उनके लिए ये paytm ने अपनी पहले सुविधा रखी है। इसके बाद जैसे ही इसके दूसरे सेकंड स्टेप में बाकी सब के लिए हंड्रेड परसेंट इंडियन सिटीजन्स के लिए इस सर्विस को अवेलेबल हो जाएगी बहुत ही कम समय में। तो ये तो थी दोस्तों अप्लाई करने का प्रोसेस। अगर आपको कहीं कोई परेशानी आए तो आप कस्टमर केयर को paytm के ऊपर कॉल भी करके बात कर सकते हो। और हमारी वीडियो के नीचे दिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको paytm SBI की ये सुविधा कैसी लगी जो credit card लॉन्च किया गया है। देश की सबसे बड़ी bank state Bank of India के साथ paytm ने टाई अप किया है और एक credit card लॉन्च किया है। अगर आपको कोई इसमें क्वेश्चंस है, आपकी कोई प्रतिक्रिया है तो हमारे इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching the video. बने रहिए हमारे channel the technical info point के साथ।